जीवन की बहुत गहन समझ के साथ हम उस द्वनी या शब्द तक पहुँचे हैं जिसे हम शिव कहते हैं इसका मानवी करण इसकी कहानी सिर्फ आपको इसके कई आयामों के बारे में समझाने के लिए है हम जानते हैं कि इस द्वनी का आपके उपर असाधारन असर हो सकता है यदि आप में किसी चीज को ग्रहन करने की अच्छी ख्षमता है तो यह समझे कि यह द्वनी शिव आपके लिए एक विस्फोटक की तरह काम कर सकती है सिर्फ एक उच्चारन आपके भीतर बहुत शक्तिशालि तरीके से विस्फोट कर सकता है इस द्वनी में इतनी शक्ति है या एक विज्ञान है जिसे हमने अपने भीतर एक बहुत गहन अनुभव से समझा है हमने बहुत गहराई से उसे देखा है शिव में शी द्वनी का अर्थ मोल रूप से शक्ति या उर्जा होता है भार्तिय जिवन शैली में हमने हमेशा से स्त्री गुण को शक्ति के रूप में देखा है मज़िदार बात यह है कि अंग्रेजी में भी स्त्री के लिए शी शब्द काहे इस्तिमाल किया जाता है शी का मूल अर्थ शक्ति या उर्जा है लेकिन यदि आप सिर्फ शी का बहुत अधिक जाप करेंगे तो वह आपको असंतुलित कर देगा इसलिए इस मंत्र को मंद करने और संतुलन बनाये रखने के लिए उसमें व जुड़ा गया व वाम से लिया गया है जिसका अर्थ है प्रविन्टा शीव मंत्र में एक अंच उसे उर्जा देता है और दूसरा उसे संतुलित या नियंत्रित करता है दिशाहिन उर्जा का कोई लाप नहीं है वा विनाशकारी हो सकती है इसलिए जब हम शिव कहते हैं तो हम उर्जा को एक खास तरीके से एक खास दिशा में ले जाने की बात करते हैं धन्यवाद प्रणा करते हैं